ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा मित्रों सबसे पहले तो मैं राजिस्थान की जनता का आभार प्रिकट करता हूं लोग सभा के चुनाओं में 25 में से 25 सीटें यहां भारती जनता पार्टी एक सहयोगी 24 भारती जनता पार्टी जीती और माननी नरेंदर मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाने में सो प्रिशत आसिरवाद और योगदान राजिस्थान की महान जनता ने दिया लोग सभा चुनाओं में सांदार सफलता मिली और राजिनेतिक पंडितों के सारे बिसले सन गड़ बला गए बिसे इसका राजिस्थान, मध्रदेश, 36 गड़ और इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश में गड़बंदन, महागड़बंदन, बिहार बंगाल कई नामों, कई राज्यों के नाम थे यहां राजिनेतिक पंडितिये कहते थे कि भारती जन्ता पार्टी यहां सांदार सफलता प्राप्ट नहीं कर सकती, सीटें घटेंगी इन सारे अनुमान गलत सावित हुए अकेली भारती जन्ता पार्टी 300 के पार पहुंची, 303 और एंडियों को मिला के 353 सीटें मानी नरेंद्र मोदी जी का 5 साल का पिछला कारिकाल बहुत एसस्वी प्रभावी रहा और एक नए भारत का उद्य हुआ लेकिन यह इस कारिकाल की भी सुरुआज बड़ी सांदार हुए जन्संकी स्थापना के समय से हम सब का सपना था कस्मीर से धारा 370 समाप थो जन्संकी स्थापना के समय से हमारे संस्थापक अध्यक्ष डाक्टर स्यामा प्रसाद मुकर जी एक देश में दो निसान, दो विधान, दो प्रधान नहीं चलेंगे कि मंद्र का उद्गोस करते हुए बिना पर्मिट के कस्मीर में प्रिवेस किये थे और उनका कस्मीर में बलिदान हुआ था कई वार लोगों को लगता था यह धारा 370 ऐसा विसे है जो किवल लिखने के लिए होता है यह टेगी थोड़ी लेकिन मैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को, ग्रह मंत्री अमिस साह जी को हिरदेर से धन्यवाद देता हूँ पंडे जबालाल नहरू जी ने जो एतिहास एक भूल की थी और एक तरह से देश के पृति अपराद था यह कस्मीर में धारत 370 लगाना क्योंकि हम सब जानते हैं महराजा हरी सिंग ने कोई धारत 370 की सर तो ने रखी थी भारत में विले के समय पता नहरू जी को सेख अबदुल्ला जी से इतना प्रेम क्यों था दाक्टरां अमबेड कर जी ने जो जब सेख अबदुल्ला जी ने कहा था कस्मीर को विसेष मोय राज़िका दर्जा देने का प्रारूप तेयार करो मना कर दिया था उन्होंने इसका विरोध किया था और का था इससे आगे कई समस्या पैदा होगी तब नहरू जी के रुची लेने के करण स्री आइंगर जी ने ये मसौदा तयार किया था और ये एक ऐसी धारा थी जिसने कस्मीर में आतंगबाद को पन पाया कई वर्सों तक खून की होली खेली जाती रही है अब ये धारा तीन सो सत्तर हो या पाक आकोपाइट कस्मीर का मामला अब पाकिस्तान ने हमला किया भारत की फोजें बहादुरी के साथ लड़ रही थी और थोड़ा समय मिल जाता तो पाक आकोपाइट कस्मीर नाम की कोई चीज नहीं रहती गुलाम कस्मीर नाम की कोई चीज नहीं होती कस्मीर का एक एक इंच भारत का होता लेकिन तब पंडित नहरू जी ने युद्धिवराम कर दिया एक तरफा युद्वराम सेंगत राश्ट संग में मामला ले गए अब ये सेंगत राश्ट संग में हमारे देश के आंतरिक मामले को ले जाने की जगवत क्या थी जो एतिहास एक भूल पंडे जवालाल नेरू जी ने की थी उस भूल को 70 साल के संगर्स के बाद केबल 48 घंटे में सुधार दिया नरेंदर मोदी जी ने हम तो कांग्रेस से पूछना चाहते हैं कि कस्मीर पे इस्टेंड क्या ये तो बताओ अधीर रंजन चौधरी पीछ दंबरम ये धारा 370 हटने का विरोध करते हैं लेकिन कांग्रेस के कई नेता गया रहे नहीं धारा 370 तो हटनी चाहिए कल हुड़ा जी ने भी स्वागत किया कांग्रेस इतने बड़े मुद्दे पर अपना स्टेंड इस पस्ट नहीं कर पा रही और मैडम तो बोली नहीं है जो कांग्रेस की अभी अंतनिम अध्यक्ष है ना राहुल जी बोले ना मैडम बोली और प्रियंका जी से पूछा तो साथ जो सही होगी थे वो गुस्सा हो गए पत्रकारों के साथ ही बत्सलूकी हो गई आज देश पूछना चाहता कांग्रेस का स्टेंड क्या किलियर करे तीन तलाग के सवाल पर जिस रंग से कांग्रेस ने विरोध किया एक महला विरोध ही कदम था कांग्रेस का तब जब स्वरगी राजीव गांदी जी ने सहवान और प्रिक्राण में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के वावजूद भी सम्विधान में संसोधन कर दिया था वो महलाओ के अधिकार को चलने का मामला था और ऐसी बरवर परंपरा को हटाने का हटाने के लिए कानून बनाने का फैसला किया तो कांग्रेस ने उसका विरोध किया और कांग्रेस की तो आज अजीव हालत है एक तो राहुल गांधी जी को देश से माफी माँगनी चाहिए राजिस्तान, मदप्रदेश, 36 गर्ड चुनाओ के समय आयते विधान सबस्चुनाओं में और एक ही बात कहते थे दस दिन के अंदर किसानों का करजा माफ गिन गिन के बताते थे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस और दस दिन में करजा माफ नहीं हुआ तो गयर वे दिन मुक्खमत्री बदल दूँगा हवाट मईना हो गए मदप्रदेश में करजा माफ नहीं हुआ राजिस्थान में करजा माफ नहीं हुआ, च्छत्रीस गर्ल में करजा माफ नहीं हुआ ये करज माफ यह का बादा कोई ससरत नहीं था कि इतना करेंगे इतना नहीं करेंगे खुला एलान था राहूल गांदी का दस दिन में माफ नहीं तो मुखमंत्री हटा देंगे अब आठ महीना हो गए कितने मुखमंत्री हट जाने चाहिए थे मुखमंत्री तो नहीं हटे लेकिन कांग्रेस के रास्टी अद्धक्षी खुद हट गए राहुल गांधी रंचोड गांधी बन गए हमने तो यह देखा था कि जहाज अगर कोई जूपता था तो कैप्टिन अंत्म सांस तक बचाने की कोसिस करता था लेकिन कांग्रेश के जहाज के कैप्टिन नहीं सबसे पहले चलांग लगाई मैं चला तुम जानो तुम्हारा काम जाने कई दोनों तक कांग्रेश में कोई अद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् गी जब तक परिवारबाद और वंसवाद समाप्त ना हो जाए एक परिवार की गुलाम जब तक यह पार्टी बनी रहेगी कांग्रेस पनप नहीं सकती लेकिन जो राज्य सरकार है चल रही है वो भी अजब गजब चल रही है राजिस्थानों मद्र प्रटेश वो अपराधियों के गड़ बन गए मद्र प्रटेश में भी बच्चों का अपराण हत्याए मेलाओं के पृति अपराद, S.C.S.T. के पृति अपराद लगातार बढ़ते जा रहे हैं अपराद यू खुल के खेल रहे हैं राजिस्तान में भी चाहे हमारे दलिद भाई बहन हो माताएं बहने हो बच्चे उनके प्रतिया अपराद लगातार बढ़ते जा रहे हैं अब धानका जी अलवर की एक बेहन को उनके पती के सामने गैंग रैप किया गया मुकदमा दर्ज करवाने के बापजूद भी कारवाई नहीं की गई उसका बीडियो बाइरल होता है पुलिस देखती रहती है राजधानी के बारे में जैपूर की राजधानी जो राजथान का गौरव है छोटी कासी अब कैपिटल आफ क्राइम के नाम से आज जाना जा रहा है राजधानी की एक ठाने में बलातकार अब पीडित बहन को न्याय ना मिलने के कारण उसने आग लगाई जिन्दा जली और मृत्यों होने तक पुलिस देखती रहती है एक नहीं पूरे प्रदेश मेहने को घटना है अलबर जले की जिराना गाउं है अठाइस बरसी नौजवान हरीश जाटप की पीट-पीट के हद्या कर दी गई लेकिन तुस्ट्री करण की नीती के कारणा पीजमेंट के कारण अपरादियों के खिलाब प्रभावी कारवाई नहीं कि अपरादी ग्रफतार नहीं हुए और अंत्ता स्वतंत्ता दिवस के दिन दुखी पिता भी जहर खाके जान दे देता है हालत इतने खराब है कि कावरियों के जुलूस पे पथरा हो रहें और कहीं कोई प्रभावी कारवाई नहीं होती ये अपीजमेंट की राजनीती ने देश को भी बरबाद किया और अब ये प्रदेश को बरबाद कर रही है मित्र एक एक नहीं ऐसी एने को घटना है धारा तीनसो सत्तर हटी पूरा देश जूम उठा लेकिन अगर उस पर जस्त मनाई जाए उस पर मार पीट की जाए पर सन्निता मनाने वालों पर हमले किये जाए और सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठी रहे अपराजियों के होसले इसलिए बुलंद है के राजने तेक संड़क्षण मिल रहा है भारते जन्ता पाइटी स्टुस्ट्रिकरण की नीती के खिलाफ है कांग्रेस अपने बचन पूरा करे करजा माफ करे बेरोजगारों को भत्ता दे पद राहुल गांधी को छोड़ने के जरुवत नहीं थी पद तो मुक्ष मंत्रियों को छोड़ना चाहिए मित्र आज मैं सदस्ता अभियान के लिए आया हूँ मैं राजस्थान प्रदेश की एकाई को बढ़ाई देना चाहता हूँ पचास लाग हमारी सदस्ता का लक्ष था लगवक्ष 47 लाग सदस्ते राजस्थान में भारती जन्ता पार्टी ने बना लिये समाच का हर एक वर्ग भारती जन्ता पार्टी से जुड़ राएं सर्विस परसी और सर्व ब्यापी भाजपाई हमारा मंत्र था यहां समाच के हर वर्ग के लोग भारती जन्ता पार्टी के सदस्त बन रहें कमजोर बूठ छाट के भावी लक्ष तै किया था कि जो सदस बनाएंगे उस लक्ष को भी हम पूरा कर रहे हैं कोई बूठ नहीं छोड़ा है और इसलिए मैं राइस्थान प्रदेश को बढ़ाई देता हूँ हमने पहले तै किया था कि ग्यारा करोर सदस तवियाट 20% उसमें और जोड़ेंगे लेकिन अभी साड़े तीन करोर से जादा सदस बन गए लक्ष से हम बहुत आगे निकल गए और सदस बनाने का ये क्रम अभी लगातार जारी है मित्रो प्रदान मंत्री जी ने नया न्यू इंडिया बनाने का आभान किया है और भारती जन्ता पार्टी के सदस्ता भ्यान के अवल सत्ता के लिए नहीं है भारती जन्ता पार्टी देश बनाने का भ्यान है उसलिए देश बनाने के काम में हम समाज के हरवर को और आम जन को जोड़ना चाहते हैं नरेंदर मोदी जी भारत को भगवान का बरदान है और नरेंदर मोदी जी की अमिसाह जी की जोड़ी अर्जुन और कृष्णि की तरह देश तेजी से आगया बढ़ रहा है लेकिन देश को आगया बढ़ाने में आम नागरिक अपना योगदान दे इसलिए सदस्ता को भी सामज एक सरोगारों से ब्रेक्षा रोपन जैसे कारिकमों को से हमने जोड़ा है स्वच्छता ब्रेक्षा रोपन पानी बचाओ एक नियाने को आभान प्रधान मंत्री जी ने किये उनको पूरा करने की दिसा में भी भारती जन्ता पालिटी के सदस से अपना महत्पून रोल अदा करेंगे भूम का निभाएंगे लेकि मधपनेस में अगर हम चाहते तो ये सरकार बनती ही नहीं क्योंकि पूरा बहुमत इस पस्ट बहुमत कांग्रेस के पास नहीं था कांग्रेस ने सपा बसपा और निर्दलियों को मिला के सरकार बनाई और ये चर्चा भी हुई थी कि उनका भी बहुमत नहीं है और वोट हमें ज़्यादा मिले मदप्देस में सीट हमारी जरूर थोड़ी कम रह गई लेकिन मुझे लगा कि सीट अगर ज़्यादा मिली है तो कांग्रेसी सरकार बनाए इसलिए हम अपनी तरफ से कोई पहल सरकार गिराने की नहीं करेंगे लेकिन कांग्रेस जो पार्टी है माज हालत ये है राजिस्थान हो चाए मदप्देस हो या सीएम और डिप्टी सीएम में नहीं बनती हम भी एक नियानिय को उठ है एक दिल के तुकड़े हजार हुए कोई दर गिरा कोई उदर गिरा अब कोई तुकड़े लेके भग निकले कांग्रेस की तुकड़े को तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन अपनी तरफ से हम कुछ नहीं कर रहे हैं देखिए दोनों जो बात मैंने कही है एक देश के कल्यान के लिए नव दिर्मान के लिए राश्ट्री पुनर दिर्मान के लिए असाधारन एक्छा सक्ती का प्रिकटी करन चाय आतंगबाद को कुछलने का माम लाओ कस्वीर में धारा 370 समाप्त करने का माम लाओ तीन तलाग जिसमें लोग डरते थे कांपते थे के कुछ बोलेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा और धारा 370 में भी यही लगता था पता नहीं क्या होगा जिस इक्छा सक्ती और संकल्ब सक्ती का परिचे दिया है वो अभूत पूर्व है और यह भगवान की मर्जी के बिना नहीं हो सकती और इसलिए स्वारी का जो प्रिकटी करण है उसके कारण यह उपमदी है कस्वीर में धीन 3.370 लगाने का अपराद ऐसे परिवारों के द्वार ही था जो पंडित नहीरू जी ने माना था और धारा 370 लगाई थी इस धारा 370 के कारण दो-तीन परिवार ही पूरे कस्वीर को लूटते रहे और बातावर्ण यह बनाते रहे कि अगर यह इसके साथ छेड़ चाड़ हुई तो आग लग जाएगी कस्वीर में लेकिन कस्वीर में सान्ती है अगर उनको तकलीफ होती है गिने चुने लोगों को तो इसमें हम क्या क्या सकते हैं सुरक्षा के लिए जो आवसक कदम है वो सरकार ने उठाएं